Yes people, done with your break? आप लोगों का ब्रेक हो गया। अब एक बात समझना, next section is section 91 and double taxation relief if there is no DTAA। जब DTAA दो कंट्रीज के बीच में नहीं है, अगर जो DTAA है वो है ही नहीं, ऐसी बहुत सारी कंट्री है जिनके साथ अपना DTAA नहीं है, जैसे पाकिस्तान के साथ अपना लिमिटेड DTAA है, सिर्फ, अ, शिपिंग और एयरक्राफ्ट बिजनेस के लिए, बाकी अपने पास उनके साथ DTAA नहीं है। तो ऐसी बहुत सारी कंट्री है जिनके साथ अगर DTAA नहीं है तो सर उनके केस में क्या होगा? DTAA भी दो तरह के होते हैं, एक कॉम्प्रिहेंसिव DTAA, एक होता है लिमिटेड। कॉम्प्रिहेंसिव DTAA मतलब जिसमें सब इनकम कवर होती है, दैट इज कॉम्प्रिहेंसिव। और लिमिटेड का मतलब होता है सिर्फ कुछ इनकम को लेकर DTAA बनता है, that is called limited DTAA। अब एक बात समझना, जैसे पाकिस्तान है उसके साथ अपना कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है, लिमिटेड DTAA। तो ऐसी बहुत सारी कंट्री है जिनके साथ अपना DTAA नहीं है। तो हम लोग क्या करते हैं, इंडिया वाले, इंडियन गवर्नमेंट है वो आपको एक यूनिलेटरल रिलीफ देती है, एक तरफा रिलीफ देती है, बायलैटरल तो हो नहीं पा रही है क्योंकि DTAA है ही नहीं। तो यूनिलेटरल रिलीफ है वो यूनिलेटरल रिलीफ अपनी गवर्नमेंट देती है, that is called your section 91। अब ये सेक्शन 91 कैसे है, क्या है, उसको मैं एक बार आपको अच्छे से समझा दूं। आप सब इधर देख लो, एक बार सब लोग इधर देख लो, और मैं बता दूं एग्जाम में क्वेश्चन आने का चांस 70% है वो इससे होगा, 30% जो मैंने थियरी पढ़ाई उससे होगा, टीआरसी वगैरह 30% उससे होगा, बट 70% चांस है वो 70% चांस आपका इससे होगा। जो मैंने अभी आपको करवाने जा रहा हूं इससे आपका 70% चांस है कि 70% आपको क्वेश्चन इससे मिलने वाला है। अब एक बात समझना क्या होता है, एक एग्जांपल लेता हूं, समझने की कोशिश करना ऑल पीपल। एक एग्जांपल लेता हूं, जैसे मान लो एक पर्सन है जिसका नाम है मिस्टर बीबी, एक पर्सन है जिसका नाम है मिस्टर बीबी। अब एक बात समझना, मैं इंडिया का रेजिडेंट हूं, resident, ordinarily resident, age 29 years, मैं रेजिडेंट हूं इंडिया का, एज 29 इयर्स, सच बोल रहा हूं। इधर देख लो, अब आगे इधर देखो सब लोग, मेरी इंडिया से इनकम होती है, इंडियन इनकम है, इंडिया से जो मेरी इनकम है वो इनकम मान लो 7 लाख है, और मेरी फॉरेन से इनकम होती है वो मान लो 5 लाख है। इंडिया से इनकम मेरी 7 लाख है, फॉरेन से इनकम है वो मेरी 5 लाख है। अब एक बात समझना, फॉरेन में मैंने टैक्स भरा है, टैक्स पेड वो मैंने मान लो एक लाख रुपया टैक्स भरा है मैंने फॉरेन में। पाँच लाख में एक लाख रुपया मैंने टैक्स भरा, ये पाँच लाख मेरी इनकम थी, बट एक लाख मैंने वहाँ टैक्स भरा है। तो मैंने बोलू वहाँ पे एक लाख रुपया टैक्स भरा है तो तुम्हारी टैक्स रेट फॉरेन की क्या रही होगी? तो one lakh, one lakh divide by five lakh multiply by hundred, मतलब वहाँ की टैक्स रेट ट्वेंटी परसेंट है, यू कैन से दैट। मैं यहाँ पे लिख दूँ टैक्स रेट जो फॉरेन की है वो ट्वेंटी परसेंट है। एक लाख उधर आप टैक्स भर के आए हो। अब आपको यह बोला गया है कि यहाँ पे इंडिया और फॉरेन कंट्री के बीच में DTAA नहीं है। इंडिया और फॉरेन कंट्री के बीच में DTAA नहीं है। इंडिया और फॉरेन कंट्री में DTAA नहीं है। अब क्या होगा? अब एक बात समझो, DTAA नहीं है, इंडिया फॉरेन कंट्री का DTAA है ही नहीं। तो DTAA नहीं है तो हम लोग यहाँ 91 का रिबेट देंगे। एक सेक्शन 91 का रिबेट है, वो रिबेट देंगे। अब ये रिबेट कैसे लेते हैं, क्या लेते हैं, समझने की कोशिश करना। सब लोग इधर ध्यान देना। तो सबसे पहले मिस्टर बीबी के केस में तुम्हारा प्रीवियस ईयर अठारह उन्नीस, असेसमेंट ईयर उन्नीस बीस, प्रीवियस ईयर अठारह उन्नीस, असेसमेंट ईयर उन्नीस बीस, आपको सबसे पहले लेना है कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम। पहले आप टोटल इनकम निकाल दो, कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, आप टोटल इनकम कैलकुलेट कर लो। तो टोटल इनकम मेरी जब कैलकुलेट करेंगे तो तुम्हारा यहाँ पे जो इंडियन इनकम है वो इंडियन इनकम कितना आएगा बेटा, सेवन लाख, और जो फॉरेन इनकम है वो five lakh, total comes to twelve lakh, total comes to twelve lakh. Indian income seven lakh, foreign income five lakh, total income comes to जो जीटीआई आ गया मेरा, क्योंकि देखो मैं अगर इंडिया का रेजिडेंट, ऑर्डिनरी रेजिडेंट हूँ तो पूरे वर्ल्ड की इनकम पे टैक्स लगेगा। जीटीआई ट्वेल्व लाख, इसमें से deduction under chapter six A कुछ भी नहीं है, तो यही मेरा आ गया NTI, net taxable income is twelve lakh, net taxable income है वो ट्वेल्व लाख। तो फॉरेन की इनकम भी मैंने ले ली, इंडियन इनकम भी ले ली, क्योंकि मैं रेजिडेंट हूँ तो पूरे वर्ल्ड की इनकम पे टैक्स लगेगा। उस फॉरेन कंट्री के साथ अपना DTAA नहीं है। अब एक बात समझो, अब आपको रिबेट कैसे मिलेगा, रिलीफ कैसे मिलेगा, सब लोग इधर देखना, सब लोग, all people please pay attention, इधर देखो सब लोग, देखो जब भी आप लोग इंडियन इनकम फॉरेन इनकम पहले जो दोनों को जोड़ दो, आप उसमें से डिडक्शन कुछ मिलते हैं तो वो ले लो, आपको आ जाएगी एनटीआई। अब एक चीज समझना, जब आप, अब आप एक काम करो, इस पर टैक्स कैलकुलेट करो, तो कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लायबिलिटी, आप एक काम करो, कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लायबिलिटी, आप टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करो। और आप टैक्स लायबिलिटी कैसे कैलकुलेट करोगे? आपकी इनकम कितनी है? 12 लाख। 12 लाख पे टैक्स निकालो, और 12 लाख पे जब आप टैक्स निकालोगे, मैं रेजिडेंट हूं और, अ, लाइक एज है वो सीनियर सिटीजन नहीं है तो 2.5 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन मिलेगा। तो देखो आप एक काम करो, टैक्स कैसे निकालोगे? अप टू 2,50,000 तक कुछ भी टैक्स नहीं, more than 250 up to 5 lakh कितना परसेंट? 5%, 12,500 आया tax. More than 5 lakh up to 10 lakh, sorry, uh, yes, 20%, 20% comes to 1 lakh. और एक बात बताओ, more than 10 lakh up to 12 lakh 30% tax, तो 2 लाख पे 30% कम्स टू 60,000। तो आपने टैक्स लगाया 60 plus 1 lakh plus 12,500, it's comes to the 172,500। आपका जो टैक्स आया वो टैक्स कितना आया तुम्हारा? 172,500 आया। देखो अप टू 250 तक कोई टैक्स नहीं, 250 टू 5 लाख है उसका 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख है वो 30%। 12 लाख की इनकम थी, 12 लाख पे आपने टैक्स निकाला। अब एक बात बताओ, इसमें सरचार्ज लगेगा या नहीं? आंसर is no, surcharge नहीं लगेगा। सरचार्ज तभी लगता है इंडिविजुअल में जब इनकम 50 लाख से ज्यादा होती है, सरचार्ज नहीं लगेगा। लेकिन एक बात बताओ, एजुकेशन सेस लगेगा या नहीं? Answer is yes. तो मैं इसमें ऐड करूंगा add health and education cess at the rate 4%, तो 172,500 का 4% कम्स टू 6,900, ऐड कर दो 179,400, 179,400 है, ये आपका टैक्स आया इंक्लूडिंग एजुकेशन सेस। अभी तक कुछ भी अपन ने रिबेट की बात नहीं की है। देखो अपना जो एग्जाम्पल था वो ये था कि एक बंदा है मिस्टर बीबी, उसकी इंडियन इनकम है वो 7 लाख है, फॉरेन का इनकम है वो 5 लाख है, टोटल इनकम वो 12 लाख हुई। अब एक बात बताओ, फॉरेन में मैं टैक्स भर के आया हूं 1 लाख का, इंडिया और उस कंट्री के साथ DTAA नहीं है। अगर DTAA होता तो आप DTAA के हिसाब से जाते, बट इंडिया और उस कंट्री के बीच में DTAA नहीं है, तो अब आप क्या करोगे? जब इंडिया और उस कंट्री के बीच में DTAA है, वो DTAA है ही नहीं, India and that country don't have any DTAA। Tax rate है वहां का वो 20% है। अब आपने क्या किया, देखो आपने क्या किया, सबसे पहले इंडियन इनकम ली और उसके साथ में फॉरेन इनकम ली, उसको टोटल इनकम बनाया, जीटीआई बनाया, उसमें से आपने डिडक्शन अगर था तो डिडक्शन होता तो ले लेते, डिडक्शन नहीं था एनटीआई आ गया, उस पर मैंने टैक्स निकाल दिया। टैक्स में एजुकेशन सेस सरचार्ज जो है, एजुकेशन सेस और सरचार्ज ऐड किया मैंने। अब मैं लूंगा रिबेट। देखो रिबेट जब आप लेते हो ना 91 का, वो आपको रिबेट मिलेगा। जब DTAA नहीं है तो आपको रिबेट मिलेगा, लेकिन रिबेट आप सरचार्ज एजुकेशन सेस है वो ऐड करने के बाद लोगे। इंडिया में सबसे ज्यादा बच्चे यहां गलती कर जाते हैं। वो क्या करते हैं कि एजुकेशन सेस जोड़ने से पहले, जो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो सेस जोड़ने से पहले रिबेट लेते हैं। नहीं, रिबेट आपको बाद में लेना है, पहले आपको health and education cess add करना है और उसके बाद में आपको रिबेट लेना है। तो अब आप इसमें से क्या लोगे, rebate less rebate under section 91। और ये 91 का रिबेट कैसे कैलकुलेट करेंगे उसके लिए हमेशा आपको नोट लिखना है, हमेशा आपको नोट लिखना है कि ये रिबेट कैसे कैलकुलेट करेंगे। देखो तो रिबेट कैसे कैलकुलेट करेंगे, मैं यहां पास में ले रहा हूं, इसके पास में ही, कि रिबेट कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो मैं यहां लिख रहा हूं note number 1, rebate under section 91। और 91 का रिबेट है वो आपको कैसे कैलकुलेट करने का पता है, सबसे पहले ले लो टैक्स रेट इन फॉरेन। भाई जो फॉरेन में टैक्स रेट क्या थी, तो मैं बोलूं फॉरेन में टैक्स रेट तुम्हारी 20% थी। 1 लाख रुपए का टैक्स लगा था on 5 lakh income, so 20% was foreign tax rate. और दूसरा मैं बोलूं आप लिखा निकालो average tax rate in India. India की एवरेज टैक्स रेट क्या है, आप क्या करो इंडिया की एवरेज टैक्स रेट क्या है वो निकालो। तो इंडिया की एवरेज टैक्स रेट कैसे निकालेंगे पता है, इधर देखो इंडिया की एवरेज टैक्स रेट निकालने जा रहे हैं, average tax rate in India. तो मैं बोलूं इंडिया में जो टैक्स आ रहा है टोटल वो 179,400 आ रहा है, और वो कितने पे आ रहा है, 12 लाख पे आ रहा है बेटा, 12 लाख पे आ रहा है। टोटल जो टैक्स आ रहा है 179,400 वो 12 लाख पे आ रहा है, मल्टीप्लाई बाय 100। तो एक बात बताओ इंडिया का एवरेज टैक्स रेट क्या हुआ, 179,400 divide by 12 lakh multiply by 100, so it's comes to the 14.95%। हाँ भाई 14.95 कैसे आया पता चला, इंडिया का एवरेज टैक्स रेट कैसे आया आपका। देखो टैक्स कितना आ रहा है टोटल इंडिया में टैक्स आ रहा है वो 179,400 आ रहा है, तो 179,400 डिवाइड बाय क्या करोगे आप, 12 लाख डिवाइड बाय 12 लाख और मल्टीप्लाई बाय 100, then it's comes to 14.95%। ये तुम्हारा एवरेज टैक्स रेट इंडिया का है। अब आप एक काम करो कि जो फॉरेन का टैक्स रेट है और इंडिया का टैक्स रेट है, which ever is lower वाला आप टैक्स रेट ले लो। इसमें से जो which ever is lower वाला टैक्स रेट है वो which ever is lower वाला टैक्स रेट ले लो। तो यहाँ पे लोअर वाला जो टैक्स रेट है वो 14.95% है। अब आप एक काम करो, इस 14.95% जो लोअर वाला टैक्स रेट आया ना, इसको आप मल्टीप्लाई कर दो डबली टैक्स्ड फॉरेन इनकम पे, क्योंकि फॉरेन इनकम में वो दो बार टैक्स लग गई, फॉरेन में भी टैक्स लगी और इंडिया में भी टैक्स लगेगा, क्योंकि इंडिया में मैंने उधर ऐड किया है 12 लाख, इस 12 लाख में ये 5 लाख रुपया मैंने ऐड किया तो इंडिया में भी तो इस पे टैक्स लग गया। तो आप क्या काम करो कि अब जो तुम्हारी फॉरेन इनकम है, जो भी तुम्हारी फॉरेन इनकम है उसको आप लोअर वाले टैक्स रेट से मल्टीप्लाई कर दो, तो लोअर टैक्स रेट कितना है 14.95%। तो आपका डबली टैक्स इनकम कितना था 5 लाख, इस 5 लाख को मल्टीप्लाई करो 14.95% से, तो 5 lakh multiply by 14.95% it's comes to the 74,750। बेटा ये तुम्हारा यहां रिबेट हो जाएगा और जो बचेगा minus one seventy nine four hundred, ये तुम्हारा one lakh four thousand six fifty है, ये तुम्हारा नेट टैक्स पेबल आएगा। इतना इजी है ये, और हर बार एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, हर बार एग्जाम में 5 6 7 मार्क तक कवर करता है करके, ठीक है। और न्यू सिलेबस में तो ऑब्वियसली ज्यादा कवरेज करेगा because international taxation का वेटेज ज्यादा है थोड़ा। तो एक बात समझो, ये रिबेट कब मिलती है? जब आपका उस कंट्री के साथ DTAA नहीं है। अगर DTAA है तो आप DTAA के हिसाब से जाओगे, बट DTAA नहीं है तो आपको 91 का रिबेट मिलेगा। अब ये 91 का जो रिबेट आपको मिल रहा है ये कब मिलता है, कैसे मिलता है, समझने की कोशिश करना। पहले आप टोटल इनकम निकाल दो, मतलब इंडिया और फॉरेन की दोनों की इनकम जोड़ दो, उस पर टोटल इनकम पे टैक्स निकाल दो, एजुकेशन सेस सरचार्ज को ऐड कर दो, और उसके बाद में टैक्स में से आपको रिबेट मिलेगा। रिबेट कैसे मिलेगा? जो फॉरेन का टैक्स रेट और इंडिया का average tax rate whichever is lower वाली रेट से मिलेगा। जो फॉरेन का टैक्स रेट और इंडिया का average tax rate whichever is lower वाला टैक्स रेट रहेगा, उस लोअर वाले टैक्स रेट से आपको यहां पे रिबेट मिलेगा। और जो लोअर वाला टैक्स रेट है उसको जो डबली टैक्स इनकम है उससे आप मल्टीप्लाई कर दो, डबली टैक्स इनकम से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपको यहां पे रिबेट मिल जाएगा 91 का। अब एक बात समझना, इसको एक शॉर्टकट और लोग फॉलो करते हैं जो आपको नहीं करना है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसका एक शॉर्टकट और है जो फॉलो करते हैं जो आपको नहीं करना है, बट सीधा रिबेट का अमाउंट निकलेगा उससे। कैसे? पहले ले लो टैक्स पेड इन फॉरेन। अब एक बात बताओ, फॉरेन में आपने टैक्स कितना भरा था? 1 लाख, तो टैक्स पेड इन फॉरेन। और दूसरा आप ले लो that is tax in India on foreign income, foreign income पे इंडिया में कितना टैक्स आएगा? तो एक बात बताओ, tax in India on foreign income, तो इंडिया में टोटल टैक्स कितना है? 179,400। ये मैं बताऊं 12 लाख की इनकम पे है, तो 5 लाख की इनकम पे कितना आया? तो tax in India on foreign income, तो 179,400 डिवाइड बाय 12 लाख मल्टीप्लाई बाय 5 लाख, इट्स कम्स टू डायरेक्ट तुम्हारा यही वाला अमाउंट हो जाएगा 74,750, एंड विच एवर इज लोअर है उसका आप रिबेट ले लो, विच एवर इज लोअर है उसका आप रिबेट ले लो। मतलब जो फॉरेन में टैक्स आपने पे किया और tax in India on foreign income, tax in India on foreign income whichever is lower ले लो, ये सीधा तुम्हारा रिबेट का अमाउंट बन जाएगा। बट आपको ऐसा नहीं करना है, आपको ये वाला फॉलो नहीं करना, आपको एवरेज टैक्स रेट लेके ही करना है। मतलब फॉरेन का टैक्स रेट क्या है वो और इंडिया का एवरेज टैक्स रेट क्या है वो, विच एवर इज लोअर लेके और आप ये करोगे। देखो क्या लिखा हुआ, एक बार पढ़ते हैं, आ जाओ सब लोग। If there is no DTAA between government of India and government of country from which income has been derived, and government of India will unilaterally provide some relief to its resident under section 91. However, relief 91 is possible only if the following conditions are satisfied. पहला condition, assessee is the resident of India during the relevant previous year. उस ईयर में इंडिया का रेजिडेंट है तभी तो फॉरेन की इनकम ऐड होगी, अगर नॉन रेजिडेंट है तो ऐसे भी फॉरेन की इनकम ऐड नहीं होगी, तो रिबेट का सवाल ही नहीं आता। Income should have been derived from country outside India, foreign से इनकम होना चाहिए। Tax should have been paid or deducted in country from such income is derived, मतलब फॉरेन कंपनी, फॉरेन कंट्री में आपने टैक्स आप पे किया है, and there should be no DTAA between India and that country. तो आप क्या करोगे, कैसे रिबेट फाइंड आउट करोगे? रिबेट बोलो, रिलीफ बोलो, कैसे फाइंड आउट करोगे? तो देखो, पहले compute the net taxable income, NTI निकाल दो आप, after including the doubly taxed income और foreign income with Indian income, after claiming all the available exemption and deduction. आप एक काम करो, इंडियन इनकम फॉरेन इनकम दोनों ले लो, जो आपको एग्जेम्पशन डिडक्शन मिलते हैं वो सब एग्जेम्पशन डिडक्शन ले लो। स्टेप नंबर 2 में आपको क्या करना है, find out the amount of gross tax. आप ग्रॉस टैक्स निकालो, but before claiming any TDS, advance tax and self assessment tax, but after adding surcharge and education cess, surcharge and health education cess आप ऐड कर लो। Find out the average rate of tax ART on NTI, where ART means defined in section 210 में दे रखा है average rate of tax. Average rate of tax क्या होता है? ग्रॉस टैक्स पेबल ले लो, divide by NTI, multiply by 100. Find out the rate at which tax was deducted or paid in foreign country and find out the lower of the rate from step 3 and 4. दोनों में से जो लोअर है वो ले लो, और जो लोअर वाला आएगा उसको आप एक काम करो, डबली टैक्स इनकम से मल्टीप्लाई कर दो। डबली टैक्स इनकम जो एनटीआई में इंक्लूड हुई है उससे मल्टीप्लाई कर दो, तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे रिबेट। एक काम करो, इसको फटाफट कॉपी मार दो आप, फटाफट कॉपी मारो इसको, जल्दी, जितना जल्दी हो सके कॉपी करो।
डन पीपल, चलो अब एक बात बताओ मुझे, इधर देखो सब लोग। सर आप बोल रहे हो सर ये वाला नहीं करना है, ये जो आपने बताया ये वाला नहीं करना है। ये क्यों नहीं करना? क्योंकि बहुत बार ऐसा होगा ना जब आपको इनकम दो दो कंट्री की दे रखी होगी और इसमें आप कंफ्यूज हो जाओगे। सो बेटर है डोंट फॉलो दैट। अब जैसे एग्जांपल से दो कंट्री की इनकम ऐसे कैसे हो सकता है, इधर देखो सब लोग, all people please pay attention. अब जो मैं बोलने जा रहा हूं मेरे वर्ड्स पे ध्यान देना और आप बोर्ड पे देखते जाना, मेरे वर्ड्स पे ध्यान देना और आप बोर्ड पे देखते जाना। सपोज फॉरेन इनकम तुम्हारा 5 लाख है, इस एग्जांपल में ले रहा हूं मैं, 5 लाख फॉरेन इनकम है और इसमें से मान लो एक कंट्री एक्स है और एक कंट्री वाई से, कंट्री एक्स से 3 लाख है और कंट्री वाई से 2 लाख है सपोज, और कंट्री एक्स में टैक्स रेट है 10% और कंट्री वाई में टैक्स रेट है 25%। मान लो ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन को थोड़ा मैंने चेंज कर दिया। देखो इंडियन इनकम 7 लाख है, आपका फॉरेन इनकम 5 लाख है और उसमें से कंट्री एक्स वाला है वो 3 लाख है, कंट्री वाई वाला है वो 2 लाख है। कंट्री एक्स में टैक्स रेट 10% है, कंट्री वाई में टैक्स रेट 25% है। अब एक बात बताओ, यहां क्वेश्चन ये आता है कि अब सर रिबेट कैसे लेंगे इसमें? तो देखो आपको क्या करना, पहले टैक्स निकाल दो। अब आप टैक्स निकालने के बाद एजुकेशन सेस सरचार्ज आप ऐड कर दो। एंड देखो सो सिंपल चीज है, ये बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है टॉपिक, सबसे इजी टॉपिक यही है करके, ठीक है। आपको क्या करना, देखो आपको average tax rate of India आपने निकाल दिया और average tax of rate of India क्या आया तुम्हारा 14.95%। तो आप क्या करो, दो कंट्री आपके पास है, कौन कौन सी है, एक तो एक्स और एक वाई। तो आप क्या करोगे, एक तो एक्स के लिए और वाई के लिए। अब एक बात बताओ, एक्स के लिए आपका फॉरेन का टैक्स रेट कितना है, तो फॉरेन टैक्स रेट और तुम्हारा average tax rate in India, तो फॉरेन का टैक्स रेट कंट्री एक्स का 10% है, हाँ भाई, और इंडिया का कितना है 14.95% और वाई का 25% है I think, हाँ, और इसका है कितना, इंडिया का कितना, इंडिया का तो वही है 14.95%। तो आप क्या करोगे, which ever is lower, तो एक्स वाले का 10% ले लो और वाई के लिए 14.95% ले लो। तो अब आप रिबेट कैसे निकालोगे, तो रिबेट निकालने के लिए कंट्री एक्स का कितना इनकम है जो टैक्सेबल हुआ है 3 लाख, मल्टीप्लाई कर दो 10% से, कितना आ जाएगा 30,000। और कंट्री वाई है वहां का कितना इनकम है 2 लाख और लोअर कितना है 14.95% से मल्टीप्लाई कर दो, ये यहां का रिबेट आ जाएगा, आपका नेट टैक्स पेबल आ जाएगा। You got my point और नॉट? अरे बोलो यस और नो, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें? हाँ भाई, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो अब इधर देखो सब लोग, सर इसको मैं थोड़ा हटा रहा हूं।
चलो इधर देखो एक और चीज सर, सर कभी ऐसा हो तो सोचो, कभी ऐसा हो तो इधर देखो कैसा हो सर बता दो। इधर देखो, जैसे मान लो ये जो 5 लाख है, ये 5 लाख फॉरेन में हाउस प्रॉपर्टी का रेंट है, हाउस प्रॉपर्टी का रेंट है, तो 5 लाख का रेंट है तो आप इनकम कैलकुलेट करोगे तो 5 लाख में से 30% का डिडक्शन भी मिलेगा। अब डिडक्शन भी मिलेगा तो 5 lakh minus 30% house property deduction comes to the 350। ये 350 की इनकम आपने टोटल इनकम में आई, तुम्हारी जो नेट टैक्सेबल इनकम है, टोटल इनकम है, उसमें इनकम कितनी आई, 350 आपने जोड़ी। जो 350 है वो आपने अपनी इनकम में जोड़ा, 3,50,000 है वो आपने अपनी इनकम में जोड़ा, आपकी इनकम में कितना आया, 3,50,000 आया। एक बात बताओ, और 350 और 7 लाख आपका वो वाला, ये 350 आएगा क्योंकि 30% डिडक्शन लिया होगा आपने, तो 350 आया। अब एक बात बताओ, जब टोटल इनकम में 350 आया तो जब आप रिबेट लोगे तो रिबेट किस पे लोगे, 350 पे लोगे या 5 लाख पे लोगे? आंसर इज 350 पे लोगे। आपको यह देखना है कि तुम्हारी नेट टैक्सेबल इनकम में कितनी आई, जो तुम्हारी जो नेट टैक्सेबल इनकम है वो नेट टैक्सेबल इनकम में इनकम कितनी आई, 350 आई। तो आपको जो रिबेट लेना है वो रिबेट कितने पे लेना है, आपको 3,50,000 पे लेना है। जो रिबेट है वो रिबेट आपको 3,50,000 पे लेना है। You got my point और not? Yes. एक और एग्जांपल लेता हूं, इधर देखो सब लोग, all people please pay attention. जैसे हुआ क्या, इधर देखना सब लोग, ऑल पीपल, ओ भाई, जैसे मान लो सर इंडियन इनकम है ना वो 10 लाख है, इंडियन इनकम 10 लाख है और फॉरेन इनकम 5 लाख है। और एक बात समझना, ये 5 लाख है, ये फॉरेन इनकम आपका बुक्स का रॉयल्टी है। क्या है? बुक्स का रॉयल्टी। और बुक्स का रॉयल्टी है, ये बुक्स का रॉयल्टी है, आपकी कोई साइंटिफिक नेचर की बुक्स थी तो फॉरेन से इनकम हुआ, बुक्स का रॉयल्टी है 5 लाख, इंडियन इनकम 10 लाख। एक बात बताओ मेरी टोटल इनकम कितनी होगी? इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, ये सब लोग इधर देखो ना, ओ इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, देखो इंडियन इनकम मेरा 10 लाख, फॉरेन इनकम कितना 5 लाख, रॉयल्टी वाला, जीटीआई कितना हुआ 15 लाख। अब एक बात बताओ मुझे, 15 लाख मेरा जीटीआई हुआ सर, ये जो बुक्स का रॉयल्टी होता है ना, इस पे डिडक्शन मिलता है एटी क्यू क्यू बी करके, एटी क्यू क्यू बी करके एक डिडक्शन है, और वो डिडक्शन मान लो आपको 3 लाख का डिडक्शन मिल रहा है, तो बुक पे आपने डिडक्शन ले लिया, 5 लाख की इनकम थी जो आपने फॉरेन इनकम ली है यहाँ पे 5 लाख, ये 5 लाख ली है, यहाँ पे देखो ये 5 लाख ली है, और अब आप इसी पे डिडक्शन ले रहे हो, तो 3 लाख का आपका यहाँ डिडक्शन आ गया। तो एक बात बताओ तुम्हारी एनटीआई कितनी आई, 12 लाख आई।
एनटीआई कितनी है? 12 लाख। अब एक बात बताओ, एनटीआई 12 लाख, अब आपने 12 लाख पे टैक्स निकाला तो 12 लाख पे टैक्स तो वही आएगा 179,400। अब एक बात बताओ, जो टैक्स रेट फॉरेन वाला है वो 20%, इंडिया का एवरेज टैक्स रेट है 14.95%, रिबेट 14.95% से मिलेगी। But my question is that कि सर रिबेट कितने पे मिलेगी, 5 लाख पे मिलेगी या 2 लाख पे मिलेगी? Means rebate will be available on 5 lakh और 2 लाख। मीन्स जो आपको रिबेट मिलेगी वो रिबेट आपको 5 लाख पे मिलेगी या फिर आपको 2 लाख पे मिलेगी। आंसर इज, मैं बताऊं, रिबेट आपको 2 लाख पे मिलेगी। रिबेट आपको 2 लाख पे मिलेगी, क्योंकि एक बात बताओ, इस एनटीआई में फॉरेन का इनकम कितना आया, आपको क्या देखना है पता है? ये जो एनटीआई है, जो मैंने हाईलाइट किया है, जो मैंने मार्क किया है, ये जो एनटीआई है सर, इस एनटीआई में 12 लाख में फॉरेन का इनकम कितना है, 2 लाख ही है। तो आपको रिबेट है वो सिर्फ 2 लाख पे लेना है। किस पे लेना है? 2 लाख पे। तो 2 लाख और मल्टीप्लाई बाय 14.95%, इस पे आपको रिबेट लेना है। तो 2 लाख मल्टीप्लाई बाय 14.95% कम्स टू द 29,900 है, इतने का आपका रिबेट आ जाएगा। You got my point और नॉट? अरे बोलो यस और नो। यस। इसके क्वेश्चन मैंने इसके आगे दे रखे हैं, बट ये क्वेश्चन यहां से आपको नहीं करने, क्वेश्चन यहां से नहीं करने क्योंकि यहां असेसमेंट ईयर चेंज नहीं किया है मैंने, कोई अमेंडमेंट नहीं है इस टॉपिक में। ऑब्वियसली असेसमेंट ईयर चेंज आप करना है तो आप करके कर सकते हो, बाकी आप कंपाइलर से करने हैं क्वेश्चन आपको। कंपाइलर में मैंने असेसमेंट ईयर वगैरह आपको चेंज करके दे रखा है, तो you have to do the question from the compiler. Question अपन हमेशा अभी कंपाइलर से करेंगे, तो आप सीधा कंपाइलर से क्वेश्चन करना, same as it is question copy paste है कंपाइलर में, ठीक है। तो आपको कंपाइलर से क्वेश्चन करने हैं। आ जाओ अपने कंपाइलर पे और टॉपिक DTAA और DTAA topic नंबर 30 466। चलो, ये सबसे पहला जो क्वेश्चन है that is related to the Cosmos Limited. मैंने जो बोला था ना, मैं पढ़ा रहा था तो मैंने बोला था फॉरेन कंपनी पे टैक्स रेट का ज्यादा लगना is never be treated as less favourable करके, ठीक है। तो वो वाली चीज वाला ये क्वेश्चन आया हुआ है, एक बार आया था बहुत पहले 5-6 के करीब में, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन नहीं आया, एक बार आया था ये क्वेश्चन। तो चलो ये क्वेश्चन बोलता क्या था, पहले इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। All people please pay attention. ये क्वेश्चन बोलता है कि Cosmos Limited is a company incorporated in Mauritius. एक मॉरिशस का कंपनी है Cosmos Limited, has a branch office in the Hyderabad, Hyderabad में ब्रांच है, ओपन इन अप्रैल 2016। अप्रैल 2016 में इन्होंने एक ब्रांच है वो इन्होंने खोला था। The Indian branch has filed return of income for assessment year 18-19, इन्होंने 18-19 का रिटर्न फाइल किया। Disclosing income of rupees 50 lakh, it paid tax at the rate applicable to domestic company, मतलब इन्होंने 30% का टैक्स भरा। ये जो है इन्होंने 30% का टैक्स भरा। देखो एक बात बताओ, मॉरिशस की कंपनी की ब्रांच है तो मॉरिशस की कंपनी फॉरेन कंपनी, और फॉरेन कंपनी की इंडियन ब्रांच भी फॉरेन कंपनी हुई, तो फॉरेन कंपनी पे टैक्स रेट क्या होना चाहिए? 40%, बट इन्होंने 30% से टैक्स भरा। Plus education cess on the basis of paragraph 2, non-discrimination of the double taxation avoidance agreement between India and Mauritius, which reads as, as is as follows. इन्होंने क्या किया, इंडिया मॉरिशस का एक अग्रीमेंट का आपको रेफरेंस दे रखा है, और क्या उस अग्रीमेंट के बेसिस पे आपने जो टैक्स है वो टैक्स 30% भरा कंपनी ने। क्यों 30% भरा? क्योंकि अग्रीमेंट बोलता है, और अग्रीमेंट में क्या लिखा हुआ है पता है? देखो अग्रीमेंट ये बोलता है the taxation on permanent establishment, permanent establishment पे जो टैक्सेशन है, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट मतलब इंडिया में जो ब्रांच है वो एक परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट में आ जाएगी, yes. Which an enterprise of a contracting state has in the other contracting state, मतलब एक कंट्री की एंटरप्राइज की ब्रांच दूसरी कंट्री में है। जैसे अपने एग्जांपल में मॉरिशस की कंट्री की कंपनी की ब्रांच कहां पे है? इंडिया में है। तो the taxation on the permanent establishment which an enterprise of contracting state has in the other contracting state shall not be less favourable, मतलब उस ब्रांच के लिए लेस फेवरेबल टैक्सेशन नहीं होगा। किससे लेस फेवरेबल नहीं होगा? इन that other state, किससे लेस फेवरेबल नहीं होगा? Then the taxation levied on the enterprise of that other state, मतलब इंडिया का enterprise carrying on the same activity in the same circumstances. बड़ा भारी लैंग्वेज है, बट DTAA ऐसे ही बनते हैं करके, ठीक है। देखो क्या लिखा है इन्होंने, इन्होंने लिखा कि the taxation on the permanent establishment which an enterprise of contracting state has in the other contracting state shall not be less favorable. उसके लिए जो लेस फेवरेबल नहीं होगा in other state, then the taxation levied on enterprise of that other state carrying on the same activity in the same circumstances. मतलब भैया अगर मॉरिशस की कंपनी का ब्रांच इंडिया में तो उसके लिए जो टैक्सेशन है वो टैक्सेशन किससे कम फेवरेबल नहीं होगा पता है कि अगर इंडिया का एंटरप्राइज अगर सेम काम करता तो उसके लिए जो टैक्सेशन होता उससे लेस फेवरेबल नहीं होगा। एक बात बताओ, अगर इसको आप पढ़ोगे तो इसमें ऑब्वियसली DTAA ये बोलता है कि मॉरिशस की कंपनी का ब्रांच इंडिया में फॉरेन कंपनी है, लेकिन अगर इंडिया का कंपनी सेम काम करता तो 30% टैक्स लगता, तो उसको भी कितना, फॉरेन कंपनी को भी टैक्स कितना लगना चाहिए, 30%। लेकिन एओ क्या बोलता है पता है कि आपको टैक्स 40% लगना चाहिए। क्या एओ राइट है या रॉन्ग? एओ यहां पे राइट है, क्योंकि अगर आप पहले तो आंसर करोगे कि ऑब्वियसली आपका 30% लगना चाहिए, लेकिन फिर आप उस एक्सप्लेनेशन का हवाला दोगे जो अपन ने एक एक्सप्लेनेशन पढ़ी थी 90 की, और वो एक्सप्लेनेशन ये बोलती है कि फॉरेन कंपनी पे टैक्स रेट का ज्यादा लगना is never be treated as the less favourable. जो फॉरेन कंपनी के लिए टैक्स रेट का ज्यादा लगना कभी भी लेस फेवरेबल नहीं माना जाता है करके, ठीक है। तो देखो क्या लिखा हुआ है। Under section 90 subsection 2, where the central government has entered into the agreement for avoidance of the double taxation with the government of any country outside India or a specified territory outside India as the case may be, then in relation to the assessee to whom such agreement applies, the provision of Income Tax Act 1961 shall apply to the extent they are more beneficial to assessee. सीधी सी बात है। Thus in view of paragraph 2, paragraph 2 के हिसाब से अगर आप देखोगे तो यही होना चाहिए कि 30% ही लगना चाहिए। Of Article 24 of the India Mauritius DTAA, it appears that the Indian branch of Cosmos Limited incorporated in Mauritius is liable to tax in India at the rate applicable to the domestic company, that is 30%, which is lower than the rate applicable to foreign company, that is 40%. लेकिन ये हाउएवर वाला जो पार्ट है ये आपको याद रखना है करके, ये मैं बताऊं रट लेना एक बार आप करके, ठीक है, कि फॉरेन कंपनी पे टैक्स रेट का ज्यादा लगना is not treated as the less favourable as per explanation. Section 90 subsection 1 clarify that the charge of tax in respect of foreign company at the rate higher than the rate at which domestic company chargeable shall not be regarded as less favorable charge of levy of tax in respect of such foreign company. Therefore, in view of this explanation, the action of assessing officer of taking the 40% tax is in accordance with the law. चलो उसके बाद आपको कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, वो क्वेश्चंस मैं आपको कुछ बता देता हूं। देखो, Kalpesh Kumar, a resident individual, is a musician deriving income 750 from the concert performed outside India. India का बाहर से साढ़े सात लाख इनकम हुई। 1 lakh was deducted at source in the country where the concert were performed. मतलब 1 लाख उधर टीडीएस कटाए। एक बात बताओ, 1 लाख टीडीएस कटाए कितना परसेंट हुआ? तो आप कैलसी लो, 1 लाख डिवाइड बाय सात लाख पचास हजार मल्टीप्लाई बाय 100, तो आपको कितना परसेंट हुआ? हाँ बेटा, 1 लाख divide by seven lakh fifty thousand, that is 13% बाहर टैक्स लगा है, 13.33% was deducted at source in the country where concert were performed. India does not have any double taxation avoidance agreement with that country. His income in India amounting to rupees 30 lakh. India में tax, uh, income कितना है? 30 lakh. Compute the tax liability of Kalpesh Kumar for the assessment year 1920, assuming that he deposited one lakh fifty thousand in PPF. तो इसका 80C में डिडक्शन मिलेगा PPF का। And he paid the ins-, uh, health insurance premium for his father, जिनकी एज 65 इयर्स है, उनके लिए 30,000 का उसने लिया हेल्थ इंश्योरेंस, तो उस पे 80D में डिडक्शन मिलेगा। देखो यहाँ पे है, जब सीनियर सिटीजन होते हो तो लिमिट है, वो लिमिट तुम्हारी 50,000 हो गई है, लिमिट है वो 50,000 हो जाती है। आप डिडक्शन टॉपिक में ये सीखोगे कि लिमिट 50,000 होती है, बट आप अभी समझो एक पचास तीस लाख दोनों का डिडक्शन मिलेगा। एक बात बताओ, पहले टोटल इनकम कैसे आएगी? तो आप क्या करोगे, कैलसी पे लो, आप 30 lakh Indian income, foreign income 7.5 lakh, total 3750 आ जाएगा।
उसमें से पीपीएफ का और एटीडी का डिडक्शन ले लो, आपका 180 का डिडक्शन गया, 3570 बच जाएगा। अब 3570 पे आप टैक्स निकाल दो, तो 3570 पे पहले आप स्लैब रेट से टैक्स निकालो। हाँ बेटा, 3570 पे आप स्लैब रेट से टैक्स निकाल दो, उसमें आप health and education cess add कर लो, आपका देखो टोटल टैक्स आ रहा है 9,18,840। अब ये 9,18,840 आता है, ये divide by 3570 multiply by 100, तो I think 25.74% India का टैक्स रेट। फॉरेन का टैक्स रेट तुम्हारा कितना है? फॉरेन का टैक्स रेट तुम्हारा 13.33%। एक बात बताओ, लोअर वाला कौन सा है? 13.33%। तो आपको एक बात बोलूं, साढ़े सात लाख पे 13.33% मतलब पूरे 1 लाख का आपको क्या मिल जाएगा? रिबेट मिल जाएगा। पूरा जो 1 लाख है वो 1 लाख का आपको रिबेट मिल जाएगा। ये आपका क्वेश्चन नंबर 2 है। बहुत इजी, बहुत इजी क्वेश्चन आते हैं। Explain the purpose of which the central government, देखो क्या पर्पस है DTAA का, तो DTAA का पर्पस क्या है? ऑब्वियसली डबल टैक्सेशन का रिलीफ देना करके, ठीक है। उसके बाद में अवॉइडेंस ऑफ डबल टैक्सेशन, सीधी सी बात है, और तुम्हारी एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन है, रिकवरी और टैक्स में एक दूसरे की हेल्प करना। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप लोग ऐसे भी कर लोगे, 5 मिनट में आप कर लोगे ये क्वेश्चंस। छोटे छोटे इजी इजी सब क्वेश्चन है और ये सब एग्जाम के क्वेश्चन है जो आपको घर पे जाके आज करने हैं। एक क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा आरिफ वाला करके, ठीक है, और ये आरिफ वाला थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। देखो क्या बोला हुआ है आरिफ वाले क्वेश्चन में। Arif is a resident of both India and another foreign country in the previous year अठारह उन्नीस, एटीन नाइनटीन में आरिफ है वो दोनों कंट्री का रेजिडेंट है, इंडिया का भी है और फॉरेन कंट्री का भी है। अब एक बात बताओ, जब दोनों कंट्री का कोई रेजिडेंट होता है तो वहां पे टाई ब्रेकर रूल लगते हैं। टाई ब्रेकर रूल में क्या होता है अपन पढ़ेंगे ये टैक्स ट्रीटी टॉपिक में और टैक्स कन्वेंशन टॉपिक में बेसिकली। और टैक्स कन्वेंशन में क्या होता है, अगर आप दो दो कंट्री के रेजिडेंट बन जाते हो तो आप फिर रेजिडेंट उस कंट्री के माने जाते हो जहां पे आपका परमानेंट होम होगा। अगर परमानेंट होम दोनों जगह है तो आपका जहां पे economic personal relationship more closer होगा। अगर इकोनॉमिक पर्सनल रिलेशनशिप पता नहीं चल रहा है तो फिर आप जहां हैबिचुअली अबोर्ड करते हो वहां के आप रेजिडेंट माने जाओगे। और अगर आप हैबिचुअली अबोर्ड कहीं नहीं करते या दोनों जगह करते हो तो जहां के आप नेशनल हो, जहां की आपकी नेशनलिटी है, वहां के आप रेजिडेंट माने जाओगे करके, ठीक है। तो देखो क्या लिखा है यहां पे, Arif is a resident of both India and another foreign country in previous year. He owns immovable property including residential house in the both the country. लेकिन बंदे का घर भी दोनों जगह है। He earned income of 50 lakh from rubber estate in the foreign country. Foreign country में उसके पास रबर एस्टेट है जिससे 50 लाख का इनकम हुआ। And he also, he also sold some house property situated in foreign country. वहां पे उसने कुछ हाउस प्रॉपर्टी और सोल्ड किया जिसपे 10 लाख का कैपिटल गेन हुआ।
Arif has no permanent establishment of business in India. India में उसका कोई पीई वगैरह नहीं है। However, he has derived rental income of 6 lakh from the property let out in India and he has a house in Lucknow where he stayed during his visit. India से उसको क्या हो रहा है, सिर्फ 6 लाख का इनकम आ रहा है एक रेंटल, और उसका एक लखनऊ में घर है, जब वो इंडिया आता है तो लखनऊ में रहता है कभी-कभी। अब देखो ये आर्टिकल 4 आपको दे रखा है, ये आर्टिकल 4 जो होता है इसको अपन पढ़ेंगे। आर्टिकल 4 क्या होता है, एग्जामिनर ने क्वेश्चन में दे के रखा है, देखो क्या लिखा है। Article 4 of the Double Taxation Avoidance Agreement between India and foreign country where Arif is a resident provides that where the individual is the resident of both the contracting state, then, then he shall be deemed to be the resident of contracting state in which he has a permanent home available to him. मतलब जहां उसका परमानेंट होम है वो वहां का रेजिडेंट माना जाएगा। लेकिन if he has a permanent home in the both the contracting state, he shall be deemed to be the resident of contracting state with which his personal and economic relationship are more closer. You are required to state with reason whether the business income of Arif arising in foreign country and capital gain in respect of state sale of property situated in foreign country can be taxed in India. मतलब फॉरेन में जो उसकी इनकम है वो क्या इंडिया में टैक्सेबल होगी या नहीं? एक बात बताओ, फॉरेन की इनकम इंडिया में तभी टैक्सेबल होगी जब वो इंडिया का रेजिडेंट बन जाएगा। अब एक बात बताओ, ऐसे तो ये रेजिडेंट दोनों कंट्री का है, लेकिन बेटा ये रेजिडेंट कहां का माना जाएगा? जहां उसका परमानेंट होम है, लेकिन परमानेंट होम तो दोनों जगह है, तो आपको देखना पड़ेगा उसका economic and personal relationship more closer कहां है। और एक बात बताओ, इस एग्जांपल से आपको क्या पता चल रहा है कि उसका economic personal relationship more closer India में है या फॉरेन में है? आंसर is foreign में है। क्योंकि एक बात बताओ, फॉरेन में आपको पता रहेगा उसका रबर स्टेट भी है, मतलब उसका बिजनेस भी है फॉरेन में, रबर स्टेट है, उसका कुछ वहां पे प्रॉपर्टी वगैरह भी है, प्रॉपर्टी भी सेल किया तो रबर स्टेट वहां पे है, मतलब उसका इकोनॉमिक रिलेशनशिप फॉरेन में क्लोजर है, तो बेटा वो फॉरेन का क्या माना जाएगा, रेजिडेंट, और इंडिया का क्या माना जाएगा, नॉन रेजिडेंट। तो इंडिया का नॉन रेजिडेंट है तो फॉरेन की इनकम इंडिया में टैक्सेबल नहीं होगी जब इंडिया का वो नॉन रेजिडेंट माना जाएगा। तो देखो क्या लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे देखो आरिफ ओन्स, सीधा मैं यहां से पढ़ रहा हूं तीसरा paragraph. Arif owns rubber estate in foreign country from which he derived business income. However, Arif has no permanent establishment of his business in India. Therefore, his personal and economic relationship with foreign country are closer. Since foreign country में उसका क्या है, प्रॉपर्टी लोकेटेड है और उसका परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट भी उधर सेटअप है, that is वो तुम्हारा वहां पे क्या है, वो र-, वो है ना, क्या बोलते हैं उसको, वहां पे रबर स्टेट है। Therefore, he shall be deemed to be the resident of the foreign country for assessment year 19-20. वो वहां का रेजिडेंट माना जाएगा। और उसके में केस लॉ भी था 2004 का, उसमें भी ऐसा बोला था। Therefore, in this case, Arif is not liable to income tax in India for the assessment year 1920 in respect of business income and capital gain arising in foreign country. Foreign country की इनकम पे इंडिया में टैक्स नहीं लगेगा क्योंकि इंडिया के लिए वो नॉन रेजिडेंट बन गया। वो रेजिडेंट कहाँ का है, फॉरेन कंट्री का, ठीक है। सो इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 भी आपको दे रखा है।
इजी सा क्वेश्चन है, सिक्स और सेवन, ये सेवन है ना, सेवन को मार्क करना बेटा सबसे ज्यादा तुम्हारा I am P. Seven है, seven and six, six and seven है, वो आप ढंग से कर लेना, मार्क कर देना I am P करके। Seven is very important. Seven करोगे तो आपकी बहुत सारी चीजें इसमें क्लियर हो जाएगी। डन पीपल, चलो तो आपके पास टोटल इसमें टेन क्वेश्चन है और ये टेन क्वेश्चन आपको इलेवन है, इलेवन भी है, ये सब आपको करके आना है, ठीक है। सो टोटल इलेवन क्वेश्चन अपन ने दो तीन डिस्कस किए, बाकी सब आपके होमवर्क है, तो आप फटाफट इसको कर लेना, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, घंटा भर लगेगा और घंटे भर में आपके सब क्वेश्चन हो जाएँगे। सो चलो आज के लिए इतना बहुत है। Thanks a lot people. From tomorrow we will start with the new topic, transfer pricing start करेंगे कल से, ठीक है। चलो thanks a lot people.